Hello hi guys, myself Sunil Singh और आज हम लोग ट्वेल्थ का B S C second year I I T NEET और air force N D A air force में ये जो चैप्टर है बहुत इंपॉर्टेंट है, कैपेसिटर चैप्टर लेके गाइज मैं आया हूँ। तो पहले इसकी सिंपल सी डेफिनेशन समझेंगे, इसके बाद हम जानेंगे कि what is capacitor, capacitor actually में है क्या, कैपेसिटर का वर्क क्या और कैपेसिटर एक्चुअली में है क्या। तो पहले छोटी सी डेफिनेशन इसकी है जो बुकों में दे रखी है गाइज, हम उसकी बात करते हैं। तो इसको बोलेंगे electrical capacitor. Electrical capacitor of a conductor is related to its ability to store the electric charge. Means क्या है, इलेक्ट्रिकल जो कैपेसिटर है of a conductor is related to its ability to store the electric charge. मतलब इलेक्ट्रिक कैपेसिटर क्या है, स्टोर करता है इलेक्ट्रिक चार्ज को। मींस इलेक्ट्रिक कैपेसिटर से क्या होता है गाइज, ये एनर्जी को स्टोर करता है गाइज। किसको स्टोर करता है, एनर्जी को स्टोर करता है। अब गाइस देखिएगा, when a conductor is given some electric charge, यदि किसी कंडक्टर को कुछ इलेक्ट्रिक चार्ज प्रोवाइड कराते हैं, it's rise to some potential, then इसका पोटेंशियल इंक्रीज होता है, राइज होता है। If Q charge given to the conductor, its potential increase भी, इसका पोटेंशियल इंक्रीज होके कितना हो जाता है, वी हो जाता है। It means charge directly proportional to the potential. इसका मतलब क्या हुआ कि charge directly proportional to the potential, proportional का साइन हटाएंगे तो चार्ज इक्वल आएगा सी वी, कितना आएगा सी वी, तो then C equal Q by V, C equal क्या आएगा Q by V, where C is a constant. C क्या है, प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट है, सी को बोलते हैं प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट। और इसी सी को नोन एज इलेक्ट्रिकल कैपेसिटर, इसे क्या जानते हैं, कैपेसिटेंस भी कहते हैं, इलेक्ट्रिकल कैपेसिटर भी कहते हैं। इसको अदर नाम इसका है कैपेसिटेंस। इसको क्या बोलते हैं बच्चा, इसमें कंफ्यूज होने की बात नहीं है, इसको कैपेसिटेंस भी बोलते हैं, कैपेसिटेंस क्या बोलते हैं, कैपेसिटेंस, ठीक है ना। और इसकी यूनिट क्या होगी, तो इसका फार्मूला होता है कुल, अ, चार्ज पर वोल्ट, तो चार्ज की यूनिट कूलाम और बी की वोल्ट। आर इसकी अपनी इंडिविजुअल यूनिट है फैराड, क्या है गाइज, फैराड। और हम लोग को पता है कि एक micro farad equal ten to power minus six farad. ये हम लोग क्यों ले रहे हैं माइक्रो में, अभी मैं आपको समझाऊंगा डिटेल में। एक pico farad equal ten to power minus twelve farad and one nano farad equal ten to power minus nine farad guys. One nano farad equal ten to power minus nine farad.
अब हम लोग बात करते हैं इसके डायमेंशन की, और इसके बाद में हम लोग अपने तरीके से इलेक्ट्रिकल कैपेसिटर को समझेंगे गाइज। अभी तो जो बुक की लैंग्वेज है जो आपके बुक में आएगा, जिसे आपको इंटर वालों को जो नोट करना पड़ेगा उसके लिए है। फिर कंपटीशन के लिए मैं बात करता हूँ कि कैपेसिटर गाइज क्या है। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, लाइक करिएगा और शेयर करते रहिएगा गाइज। तो बच्चा क्वेश्चन हमारा फाइंड कर रहा था unit Q by V, Q by V unit find कर लिया था। हमें फाइंड करनी है डायमेंशन गाइज, क्या फाइंड करनी है? डायमेंशन। और क्यू इक्वल क्या होता है गाइज? I T. और वी इक्वल क्या होता है? डब्ल्यू बाई क्यू गाइज, क्या होता है? डब्ल्यू बाई क्यू। तो सी की डायमेंशन क्या हो जाएगी? I T. और ये क्यू ऊपर पहुँच जाएगा तो ये क्यू कहाँ पहुँच जाएगा? ऊपर। तो ये भी हो जाएगा कितना? I T और अपान डब्ल्यू। तो सी की जो डायमेंशन होगी आई की एम्पियर ए, और दो बार आई है तो ए स्क्वायर, और दो बार टाइम है तो टी स्क्वायर अपान जो वर्क की वर्क की यानी कि एनर्जी की डायमेंशन होती है वो क्या होती है? M L square T power minus two. Guys इसको जब सॉल्व करेंगे तो कैपेसिटर की डायमेंशन आ जाएगी एम इनवर्स एल की पावर माइनस टू टी की पावर फोर माइनस टू और plus two four into A square. This is the dimension of capacitor. Dimension of capacitor. हम लोग ने बात की थी कि व्हाट इज कैपेसिटर, कैपेसिटर है क्या। तो गाइस समझिएगा, कैपेसिटर एक ऐसी डिवाइस है, कैपेसिटर एक ऐसी डिवाइस है जिसमें एनर्जी स्टोर्ड होती है। अब कैपेसिटर का वर्क क्या गाइस समझिएगा, आपके फैन में जो कंडेंसर लगा होता है, क्या लगा होता है? कंडेंसर व्हाइट कलर का होता है, कंडेंसर लगा होता है, वो उसका वर्क होता है एनर्जी को स्टोर करना गाइस। जब भी किसी इंजन को स्टार्ट किया जाता है तो स्टार्टअप के लिए उसको मोर एनर्जी की नीड होती है, क्योंकि जब वो अपने अपने पोजीशन में फिक्स होता है, जैसा कि न्यूटन ने बताया कि जो पार्टिकल जिस पोजीशन में वो उसी पोजीशन पे रहना चाहता है जब तक उस पर कोई एक्सटर्नल फोर्स प्रोड्यूस ना किया जाए। मीन्स गाइज जो फैन है, फैन को जब मूव कराते हैं, जब चलाते हैं तो उसको मूव कराने के लिए मोर एनर्जी की आवश्यकता होती है, मोर एनर्जी की नीड होती है। और वो एनर्जी जो हमें इलेक्ट्रिक सप्लाई से मिलती है वो, वो उतनी नेसेसरी नहीं कि उसे वो कंप्लीट कर पाएगा। तो इसके लिए क्या होता था कि इसमें कंडेंसर लगा देते हैं, और कंडेंसर मीन्स कैपेसिटर। और गैस क्या होता है, कैपेसिटर के अंदर एनर्जी स्टोर हो जाती है। क्या हो जाती है? स्टोर हो जाती है। और जितनी इंस्ट्रूमेंट को चाहिए होती है उतनी वो प्रोवाइड कराता है अपने पास से। जैसे गाइस आपने राड तो देखी होगी, देखी होगी ना, आप लोग जंगली तो है नहीं, सब लोग, सब लोगों ने राड देखी होगी। राड में एक टेस्ट, स्टार्टर लगा होता है, स्टार्टर, कंडेंसर, कैपेसिटर जो गोल टाइप का होगा उसको निकाल लो तो राड स्टार्ट नहीं होगी। क्यों? क्योंकि कैपेसिटर का वर्क होता है उसको स्टार्टअप देना। गाइज वो क्या करता है, चार्ज को अपने अंदर स्टोर किए रहता है, चार्ज को अपने अंदर स्टोर किए रहता है और जब जितनी नीड होती है उतनी उसको प्रोवाइड कराता है। गाइज कभी कभार क्या होता है, वोल्टेज डिम हो जाता है, लेकिन तब भी अगर एक बार राड उठ जाती है तो वो जलती रहती है। वो क्यों? वो कंडेंसर अपने अंदर चार्ज को खींचता रहता है और सप्लाई करता रहता है। गाइज चलिए हम थोड़ा सा बता दे रहा हूँ आप लोगों को, आपने रेजिस्टेंस सुना ही होगा, रेजिस्टेंस पढ़ा होगा, टेंथ में पढ़ा होगा। ये दिस इज द रेजिस्टेंस, ये रेजिस्टेंस का सिंबल है गाइज। और this is the capacitor, this is ये सिंबल है कैपेसिटर का। और गाइज ऐसा ही एक इंडक्टर होता है, एक इंडक्टर होता है, आपने हीटर देखा होगा, कॉयल, ये कॉयल लगी होती है। ये तीनों ही एनर्जी का सोर्स, एनर्जी, एनर्जी रिलीज करती हैं। तो इसका वर्क, कैपेसिटर का वर्क क्या होता है गाइज? कैपेसिटर का वर्क होता है इसको जब एनर्जी प्रोवाइड कराई जाती है, जब इसको एनर्जी प्रोवाइड कराई जाती है यानी कि इसको जब करंट फ्लो होता है इसमें गाइज, तो ये क्या करता है कि ये अपने अंदर इलेक्ट्रॉनों को कंज्यूम कर लेता है। आइए आपकी लैंग्वेज में समझाता हूँ। जैसे किसी, आ, किसी के पापा ने किसी बच्चे को फाइव थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपया दिए कि जाइए बेटा आप मार्केट चले जाइए और वहाँ से आप टू हंड्रेड का कोई सामान खरीद के लाइए। तो उसके फादर ने उसको फाइव थाउजेंड रुपया दिए अपने सन को और उसका टू हंड्रेड का कोई सामान लेके आइए। वो बच्चा गया मार्केट और टू हंड्रेड का सामान तो लेके पापा को दे दिया और जो शेष थ्री हंड्रेड रुपये बचे गए उस रुपए का क्या हुआ, उसने कहाँ खर्च कर दिया? उसने पापा ने पूछा बेटा जो शेष बचे रुपए वो कहाँ है? वो तो वो तो पापा खर्च हो गए। तो यही काम रेजिस्टेंस का बच्चा, रेजिस्टेंस क्या करता है कि रेजिस्टेंस में जब रेजिस्टेंस लगा दिया जाता है तो वो एनर्जी को डिस्ट्रॉय कर देता है, इलेक्ट्रॉनों को डिस्ट्रॉय कर देता है। जैसे आपके घर में फ़ैन लगा होगा और फ़ैन को जब हम स्लो कर लेते हैं, जब कभी सर्दी पड़ती है तो हम लोग कहते हैं कि फ़ैन चलता रहे रजाई उड़े रहे, ठीक है ना गाइज। तो आप क्या करते हैं, फ़ैन को बहुत स्लो कर लेते हैं। जब स्लो करते हैं लेकिन बिजली का बिल जितना पहले आता था उतना अब भी आएगा, क्योंकि उसमें क्या लगा होता है, रेजिस्टेंस लगा होता है गाइज, ठीक है ना। अब हम लोग बात करते हैं कैपेसिटर। ये कैपेसिटर क्या गाइज, कैपेसिटर को मैंने समझा दिया कि जो फैन में लगा होता है वो कैपेसिटर होता है। कैपेसिटर को क्या करता है, ये एनर्जी स्टोर करता है। जैसे सपोज करें किसी फैन को 50 वाट एनर्जी चाहिए, 50 वाट का वोल्टेज चाहिए, कितना, 50 वाट का वोल्टेज चाहिए। जब 50 वाट का वोल्टेज चाहिए और अब सपोज कर लो कि 40 वाट लाइट आ रही है आपके, आपके मेन स्विच में 40 वाट की लाइट आ रही है, तो कैपेसिटर क्या करेगा कि यहाँ पर एनर्जी को स्टोर कर लेगा, कितना, 50 वाट, कितना, 50 या 60 वाट ये स्टोर कर लेगा। जब इसने 60 वाट स्टोर किया आपके फैन को चाहिए कितना, 50 वाट, और लाइट आ कितनी रही, 40 वाट, तो ये नहीं चलेगा ना, आपका फैन नहीं चलेगा। तो ये कैपेसिटर क्या करता है कि फैन को 50 वाट एनर्जी प्रोवाइड कराता है, वो स्टोर करके गाइज। और सपोज करो यदि लाइट, अ, बहुत फास्ट, बहुत ज़्यादा आ रही है, यानी कि चार्ज बहुत ज़्यादा डबल हो रहा है, तो मान लेते हैं कि 100 वाट आ रहा है, कितना वाट आ रहा है, 100 वाट आ रहा है। और गाइज कैपेसिटर की भी एक, एक इफिशियंसी क्षमता होती है, इसमें लिखा होगा 2.5 माइक्रो और माइक्रो वाट ऐसा लिखा होता है, माइक्रोफैराड लिखा 2.5 माइक्रोफैराड लिखा होता है, 3 माइक्रोफैराड लिखा होता है। गाइस इसमें ऐसा लिखा होता है पहले से ही, मतलब कि इससे ज़्यादा अगर इसको एनर्जी प्रोवाइड कराएंगे तो ये डिफ्यूज हो जाएगा, फ्यूज हो जाएगा, इसके बाद में फैन फ्यूज हो जाएगा, मतलब इसके बाद फैन ख़राब हो जाएगा आपका गाइज। अब हम लोग सिंपल लैंग्वेज में समझें कैपेसिटर क्या है, कि इसके पापा ने भी, कैपेसिटर के पापा ने भी इसको क्या किया, इसको 500 के रुपीज़ दिया और इससे कहा बेटा जाओ, इसके पापा ने भी कहा बेटा जाइए मार्केट से कुछ सामान लेके आइए, तो ये भी 200 की सामान लेके आया, ठीक है ना गाइज। अब इसके पास भी कितने रुपए बचे, 300। तो इसके पापा ने पूछा बेटा कितने का सामान मिला, तो उसने कहा 200 का। कितने का मिला, 200 का। तो उनके पापा ने 300 रुपये लिए नहीं और ना इसने रिटर्न किए, इसने अपने पास रख लिए। इसने क्या किया, कैपेसिटर ने अपने पास रख लिया। अगेन इनके फादर इनको 500 का नोट देते हैं और कहते हैं बेटा ये सामान, दूसरी सामान मंगाते हैं कि लेके आइए, तो उस सामान की कीमत है अब 700 रुपया। कितने का है, 700 रुपया। उनके फादर ने कितना दिया, 500 रुपया। उनके पास पहले से स्टोर था 300 रुपया, तो उसने अपने पास से 200 मिला के वो सामान को वाई करके लाया। ये वर्क होता है कैपेसिटर का गाइस, ठीक है ना, समझ में आया गाइज। इसके बाद में हमारा इंडक्टर है, आज समझ लेते हैं, फर्स्ट डे है। तो गाइज जैसे आईआईटी वालों वगैरह को पढ़ाया जाता है, तो गाइज क्या है कि हो सकता है कि फर्स्ट लेक्चर समझाने में निकल जाए, उसके नाम से समझाने में बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है गाइज। देखिएगा इंडक्टर क्या है, इंडक्टर का वर्क होता है, जैसे इंडक्टर का वर्क होता है एनर्जी को इंक्रीज करना। जैसे घरों में स्टेबलाइजर लगा होता है, 200 वोल्टेज आ रहा होता है, हमें 300 वोल्टेज चाहिए होता है, तो हम क्या करते हैं उसको, अ, अ, स्विच को ऑन कर लेते हैं और उसको पॉइंट बढ़ा देते हैं 2 3 4, ठीक है ना गाइज। तो उससे हम लोग वोल्टेज इंक्रीज कर देते हैं। तो इंडक्टर का वर्क होता है वोल्टेज को इंक्रीज करना। आइए अब हम लोग नेक्स्ट न्यूमेरिकल पर चलते हैं गाइज, एक न्यूमेरिकल लेते हैं। अभी हम लोगों ने पढ़ा कैपेसिटर सी इक्वल क्या होता है guys, Q by V. C equal क्या होता है, क्यू बाई वी। अब हम लोग न्यूमेरिकल पर चलें गाइज, देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन।
गाइस नेक्स्ट है हम लोगों का topic capacitance of a spherical conductor. तो बच्चा क्या किया, consider an isolated spherical conductor of radius, मतलब ए रेडियस का कोई कैपेसिटर लिया, हैविंग चार्ज क्यू, इसका इस पर चार्ज क्या दिया, प्लस क्यू चार्ज दिया, इन होल द स्फेरिकल कंडक्टर पर। Then potential at any point of surface is V, मतलब किसी भी पॉइंट पर पोटेंशियल गाइस कितना है, वी है। किसी भी पॉइंट पर पोटेंशियल गाइस कितना है, वी है। अब देखिएगा गाइस, सबसे पहले हम लोगों ने एक स्टूडेंट साइंटिस्ट ने, हम लोगों ने क्या, साइंटिस्ट ने फैराडे ने कैपेसिटेंस के बारे में बताया कि कैपेसिटर एक ऐसी डिवाइस है जहाँ पर एनर्जी स्टोर्ड होती है गाइस। जब पोटेंशियल, जब चार्ज इंक्रीज करते हैं तो उसका पोटेंशियल इंक्रीज होता है। तो गाइस जब हमें पता चल गया कि कैपेसिटेंस ऑफ कैपेसिटर स्टोर करता है एनर्जी को, तो उसको बनाने का शेप सोचा कि इसका शेप कैसा होगा। तो पहले जो शेप लिया गया उसे स्फेरिकल शेप में लिया गया। किस शेप में लिया गया, स्फेरिकल गोलीय शेप में इसको गाइज लिया गया और इसकी रेडियस ए सपोज करी। हमारा वर्क था कि हमें फाइंड करना है कि इसका कैपेसिटर कितना होगा, कैपेसिटेंस ऑफ कंडक्टर का कैपेसिटेंस कितना होगा गाइज। तो जब हम कैपेसिटेंस फाइंड करना है, पता है हम लोगों को कि अभी फाइंड किया कि सी इक्वल गाइस क्या होता है, C equal Q by V, क्या होता है, क्यू बाई वी। यानी कि हमें कैपेसिटेंस फाइंड करना है तो चार्ज पर वोल्टेज गाइस फाइंड करना है। तो हमें सबसे पहले वोल्टेज को फाइंड करना है। तो वोल्टेज को फाइंड करने का जो हम लोगों ने पोटेंशियल फाइंड करने का गाइस फार्मूला पढ़ा है, आपको याद होगा, one upon four pi epsilon naught K Q one Q by R, क्या था गाइस, are, और आर जो क्या रेडियस ए है गाइस। अब एक चीज समझिएगा, किसी किसी बुक में दिया होगा कि ये एयर आर वैक्यूम में रखा है, यदि ये एयर आर वैक्यूम में रखा होगा तो क्या की वैल्यू गाइस कितनी हो जाएगी, वन हो जाएगी। अगर अब यदि आप ये लिखते हैं इसमें कि ये एयर वैक्यूम में रखा हुआ और एयर में रखा है तो के की वैल्यू गाइस कितनी होगी, वन होगी। तो इसको के को हटा देंगे, रिमूव करा देंगे, लेकिन फिलहाल मैं के को रखता हूँ गाइस। और हमें फाइंड क्या करना है, capacitance of the capacitance of a spherical conductor, यानी कि सी फाइंड करना है। और सी इक्वल क्या होता है, क्यू बाई we, क्या होता है, क्यू बाई इक्वेशन नंबर सेकेंड यहाँ लिख देंगे वी नो दैट, ये हम जानते हैं वी नो दैट गाइस। अब हमें फाइंड क्या करना है, सी, तो C equal Q upon V की वैल्यू पुटअप किया one by four pi epsilon naught K और क्यू बाई ए। तो गाइस क्यू से क्यू को कैंसिल किया और सी इक्वल हमारे पास क्या आएगा गाइस, देखिएगा ये टर्न ऊपर पहुंच जाएगा, सी इक्वल कितना हो जाएगा, four pi epsilon naught K A, कितना आएगा, four pi epsilon naught K A. तो ये हमारे पास कैपेसिटर फाइंड होके आया गाइस कितना, C equal four pi epsilon naught K A, C equal four pi epsilon naught K A. ये गाइज हम लोगों के पास में कैपेसिटर फाइंड होके आ गए गाइज। अब चलिए देखते हैं इसके बारे में और थोड़ा सा न्यूमेरिकल के लिए हम लोग इसके लिए क्या कर सकते हैं गाइस, देखिएगा।
न्यूमेरिकली जो वैल्यू होती है, हम लोगों ने ये पढ़ा है कि the value of one by four pi epsilon naught की वैल्यू कितनी होती है के की nine into ten to power nine. Guys कितनी होती है nine into ten to power nine. लेकिन यहाँ पर हमारे पास क्या है फोर पाई एप्सिलॉन not के है। बस के बच्चा एयर वैक्यूम के लिए वैल्यू ये होती है, अगर कोई के की वैल्यू होगी किसी में रखा होगा मान तो उसका उसे मल्टीप्लाई कराएँगे। तो बच्चा फोर पाई एप्सिलॉन not की वैल्यू क्या हो जाएगी हमारे लिए कि one upon nine into ten power nine हो जाएगा, one upon ten nine into ten power nine. Means हमारे पास जो सी फाइंड होके आया वो four pi epsilon naught K A और one upon four pi epsilon naught की वैल्यू कितनी, four pi epsilon naught value one upon nine into ten power nine, one upon four pi epsilon naught की value one upon nine into ten power nine. That's all guys. अब हम लोग इसका छोटा सा न्यूमेरिकल देखेंगे, इसके बाद में नेक्स्ट टॉपिक नेक्स्ट डे देखेंगे गाइस। गाइस जब क्वेश्चन लिया है, देखिए इससे हमें दो चीज़ें पता हो जाएँगी, तो इसीलिए पहले न्यूमेरिकल सॉल्व करते हैं, इसके बाद में इसके बारे में समझते हैं कि assuming the earth to be a spherical conductor, suppose कर लेते हैं कि पूरी अर्थ को ही, किसको, पूरी अर्थ को ही कैपेसिटर सपोज कर लिया। ऑफ रेडियस 6400 किलोमीटर, अर्थ की रेडियस कितने 6400 किलोमीटर। कैलकुलेट इट्स कैपेसिटेंस, इसका कैपेसिटेंस गाइज क्या होगा। तो गाइज हम लोग पढ़े अभी C equal four pi epsilon naught के लिखने की नीड नहीं है क्योंकि इसे एयर में रखा हुआ पहले ही सपोज किया गया ए। तो गाइज सी इक्वल इसकी value one upon nine to ten to power कितना guys, nine to ten power nine, and A की वैल्यू 6400 किलोमीटर है गाइज। 6400 किलोमीटर को किसमें कन्वर्ट किया, मीटर में, तो टेन पावर कितना हो गया थ्री। तो गाइज इसको हम लोग लिख सकते हैं sixty four by nine into ten to power, अब देखिए two three two five, ten to power five upon ten to power nine, ten to power nine ऊपर जाएगा तो गाइस किसका हो जाएगा माइनस का, तो sixty four by nine into ten to power minus का नाइन प्लस का फाइव, तो सी इक्वल नाइन से डिवाइड करेंगे सिक्सटी फोर को तो सेवन पॉइंट वन वन आया into ten to power minus four, यानी कि जो हमारा कैपेसिटर आया seven point one one into ten to power minus four farad. Guys ये कैपेसिटर इतना कम होता है, इससे किसी इंस्ट्रूमेंट में इसको वर्क में नहीं लाया जा सकता है गाइज। मतलब ये कैपेसिटर जो स्फेरिकल कैपेसिटर पहले फाइंड किया था, गया था गाइज, इसका कोई वर्क नहीं बचा, इसका कोई काम नहीं बचा। इसको अगर हम न्यूमेरिकल के रूप में अगर लिखना चाहें तो इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, C equal seven one one point हटा दिया तो हम लोग अपने से दूर जाते हैं तो पावर माइनस में बढ़ती है तो कितना बड़ा टू डिजिट गया तो टेन टू माइनस सिक्स, यानी कि सी को हम लोग लिख सकते हैं seven one one microfarad, C seven one one guys microfarad. Answer तो हमारे पास आया seven one one microfarad guys. इससे हमें कुछ भी फाइंड आउट नहीं हो सकता था, मतलब हमारा जो एनर्जी स्टोर हुई थी वो बहुत कम एनर्जी स्टोर हुई। इसके लिए फिर साइंटिस्टों ने एक अलग इंस्ट्रूमेंट के बारे में सोचा और उसका नाम उन्होंने दिया, आ, जो नया इंस्ट्रूमेंट सोचा उसका नाम दिया capacitance of a hollow spherical conductor. और इसके लिए बेटा हम लोग अब नेक्स्ट लेक्चर में आ, मतलब पार्ट टू में इसका पढ़ेंगे और इसके बाद में पैरेलल प्लेट कंडक्टर आएगा गाइज, और ये इसके थ्री या फोर वीडियो बनेंगे गाइज, तब ये चैप्टर एंड हो पाएगा। और इसके बाद हम लोग इसके न्यूमेरिकल करेंगे गाइज। जय हिंद, जय भारत, मिलते हैं नेक्स्ट डे नेक्स्ट वीडियो के साथ।